आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello students, प्रश्न दिया गया है कि if any tangent to the ellipse x square by a square plus y square by b square equal to one intercept length h and k on the axes then यहाँ पर हमारे पास चार विकल्प दिए गए हैं। ए दिया गया h square by a square plus k square by b square equal to one, B दिया गया h square by a square plus k square by b square equal to two, C दिया गया है a square by h square plus b square by k square equal to one and D दिया गया है a square by h square plus b square by k square equal to two. तो हमारे पास जो ELLIPSE के इक्वेशन दिए गए हैं वो क्या है, x square by a square plus y square by b square equal to one. हम लोग को क्या पता है कि इसके ऊपर अगर हम लोग कोई भी पॉइंट P लेते हैं जो कि पैरामेट्रिक फॉर्म में है, तो P क्या हो सकता है हमारे पास, a cos theta comma b sine theta, ये हो जाएगा हमारे पास पैरामेट्रिक यहाँ पे कोई भी पॉइंट P। अब हम लोग को क्या पता है कि इक्वेशन ऑफ टेंजेंट क्या हो जाएगा, अगर हम लोग P पॉइंट से टेंजेंट ड्रॉ करें तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट यहाँ पे हो जाएगा एट P। तो P पॉइंट से अगर हम लोग टेंजेंट का इक्वेशन देखें तो हमारे पास क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x by a cos theta plus y by b sine theta equal to one. अब अगर हम लोग इस इक्वेशन को, टेंजेंट के इक्वेशन को स्ट्रेट लाइन के इंटरसेप्ट फॉर्म में अगर एक्सप्रेस करते हैं तो इंटरसेप्ट फॉर्म क्या होता है, x by a plus y by b equal to one. तो यहाँ पे x के साथ यहाँ पे cos थीटा है तो cos थीटा को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं x बाई यहाँ पे हो जाएगा इंटरसेप्ट फॉर्म में a by cos theta plus ये हो जाएगा हमारे पास y by b by sine theta, ऐसे लिख सकते हैं हम लोग b by sine theta equal to one. अब हमारे पास देखिए क्या बोला है कि intercept length h and k on the axis, मतलब एक्सिस के ऊपर यहाँ पे एक्स एक्सिस के ऊपर h पॉइंट h लेंथ है और y एक्सिस के ऊपर k लेंथ है। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि जो x इंटरसेप्ट यहाँ पर है और ये y इंटरसेप्ट है, इसका मतलब a बाई कॉस थीटा, यहाँ से हम लोग क्या लिख सकते हैं a बाई कॉस थीटा, ये किसके बराबर हो जाएगा हमारे पास, इस h के बराबर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा इक्वल टू h। और यहाँ पे b बाई साइन थीटा ये किसके बराबर हो जाएगा हमारे पास, ये हो जाएगा k के बराबर, तो इक्वल टू k। अब यहाँ से हम लोग अगर cos थीटा निकाल ले तो cos थीटा क्या हो जाएगा, a बाई h हो जाएगा। और यहाँ से अगर हम लोग साइन थीटा निकाल ले तो साइन थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, b बाई के हो जाएगा। अब हम लोग हम लोग को यहाँ पर क्या पता है, प्रॉपर्टी होता है कि sine square theta plus cos square theta, या फिर कॉस को हम लोग आगे लिख लेंगे, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा cos square theta plus sine square theta equal to one.
अब देखिए कॉस स्क्वायर थीटा की जगह पे क्या लिखेंगे? A square by h square plus यहाँ पे साइन स्क्वायर थीटा की जगह पे b square by k square equal to one. तो ये हो गया हमारे पास आंसर। तो अब अगर हम लोग ऑप्शन के देखें तो हमारे पास करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? Option number C. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।